जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेन का 3.6 का क्वेश्चन वन का पार्ट एट। तो ये हमारे दो समीकरण हैं, ठीक है। तो इसमें हम क्या करेंगे, इस पूरे को मानेंगे ए और इस पूरे को मानेंगे बी। तो हमारे समीकरण कुछ इस तरह से हो जाएंगे, ए प्लस बी बराबर तीन बट्टे चार, समीकरण तीन, ए बटे दो माइनस बी बटे दो बराबर माइनस वन बाय एट। तो ये देखिए, ये दो से यहाँ गुणा हो जाएगी, तिरछी गुणा, तो ये हो जाएगा माइनस दो बटे आठ, दो से कैंसिल तो माइनस एक बटे चार, ये हो गया हमारा समीकरण चार। अब समीकरण तीन और चार को जोड़ने पर, ये देखिए हमने जोड़ दिए हैं, तो बी से बी कैंसिल, ये हो गया टू ए और ये तीन माइनस एक बटे चार, तो तीन में से एक गया तो दो, दो बटे चार हो गया, ठीक है। अब ये हो जाएगा, इस ये टू यहाँ गुणा हो रहा है, ये नीचे आके भाग होगा, ठीक है, तो दो से दो कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास आएगा एक बटे दो, फिर ये दो, दो यहाँ पे जाएगा तो ए बराबर एक बटे चार आंसर हमारा आएगा, ठीक है। अब समीकरण तीन में ए बराबर एक बटे चार हम रखेंगे, तो ये समीकरण तीन में हमने ए बराबर एक बटे चार, ठीक है। अब इस पूरे को उठा के उस तरफ ले जाएंगे तो माइनस हो जाएगा, तीन में से एक जाएगा तो आएगा दो बटे चार, और दो बटे चार कैंसिल होगा तो होगा एक बटे दो, ठीक है। अब ए बराबर है एक बटे तीन एक्स प्लस वाई बराबर एक बटे चार, ठीक है। ये ए बराबर आ गया ना हमारा, तो हमने यहाँ रख दिया। अब इसकी तिरछी गुणा, ये हो गया समीकरण पाँच, समीकरण पाँच, और फिर आएगा हमारा, ये देखिए बी बराबर एक बटे तीन एक्स माइनस वाई बराबर एक बटे दो, इनकी तिरछी गुणा हो जाएगी, तो ये आ जाएगा हमारा समीकरण छः। अब इन दोनों को हम कर देंगे प्लस, तो ये देखिए वाई से वाई कैंसिल, तीन और तीन छः एक्स, चार और दो छः, छः इधर गया तो आंसर आएगा एक। तो हमारे आंसर आ गए हैं। समीकरण पाँच में x बराबर वन, तो ये समीकरण पाँच है, ठीक है। इसमें हम रखेंगे x बराबर वन, यहाँ x है, तो तीन एकम तीन, y बराबर फोर, इस तीन को इधर लेके आएंगे तो चार में से तीन जाएगा, y बराबर वन। मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।